उत्तर पदेश के वारानसी जिले में इस समय एक शादी चर्चा का विश्य बनी हुई है यहाँ दो बहनों ने समाज की बंदिशों को तोड़ते हुए हिंदू रिती रिवाज के अनुसार वारानसी के सिव मंदिर में शादी की है इस दोरान दोनों बहनों ने एक दूसरे के गले में जैमाला पहनाई इसके बाद एक यूती ने दूसरी यूती के गले में मंगस उत्र डाला फिर दोनों यूती शादी के बाद कानपुर रवाना हो गई मीडिया खबरों के अनुसार मामला वरान सी के रोहनिया थाना के महनसरा स्थित धांगड की बीर बाबा मंदिर के पीछे स्थित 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 मंदिर का है श्रीव मंदिर के पुजारी सड्डू महाराज के अनुसार एक ओटो में बैठ कर दिन में दो यूतियां आई, दोनों जिन्स वर टीशट पहने थे वहां आते ही दोनों ने पहले पुजा अचना की शुरू में यूतियां अन्य शद्डालो की भाती पुजा पाट कर रही है कुछ दिर बाद दोनों आपस में शादी के अनुमती मांगने लगी दोनों की बाती सुनने से पहले तो पुजारी असहज हो गए लेकिन लड़िक्यों के अनुने विनई को देखते अनुमती दे दी इसके बाद दोनों ने एक दूसरे को जैमाला पहनाया एक यूती ने दूसरी को मंगल सुत्र पहनने के बद चुन्री भी उड़ा दी फिर दोनों यूतियां आटो में बेट कर चली गई पुजारी सटू माराज के अनुसार इस मंदिर में शादी कराई जाती है और बकाईदा शुर्क लेकर पंजी करण भी किया जाता है लिखा पड़ी के दौरान वर कन्या पक्ष का बकाईदा उलेक भी होता है पुजारी का कहना है कि फिलाल इन दोनों यूतियों की शादी पंजी करुद नहीं किये गई है कानपूर की यूति सुंदरपूर में रहने वाली अपनी मौसी के यहां रहकर पड़ाई करती थी इसी दोरान मौसेरी बहनों में प्रेम प्रसंग हो गया और दोनों ने शादी करने का फैसला कर लिया दोनों यूतियों जिस आटो में आई थी उसके चालक ने बताया कि एक यूति कानपूर और दुसरी बनारस की रहने वाली है यह भी बताय कि यहां से सीधे दोनों यूतियां कानपुर्वाना हो जाएगी अब शेत्र में दोनों यूतियों की शादी की काफी चर्चाएं हो रही है